नमस्कार साथियों, आज है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। इससे पहले लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारा सोशल मीडिया है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको सेशन का पीडीएफ चाहिए रिवाइज करने के लिए तो आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, तो जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आइए देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट वर्ड क्या रहने वाला है। तो फर्स्ट है इनकम्बेंट। इनकम्बेंट की बात करें तो एक नाउन है। इनकम्बेंट क्या है? एक नाउन है। तो पहले हम वर्ड देखते हैं, फिर वो कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है वो जानते हैं, फिर उसका इंग्लिश मीनिंग, हिंदी मीनिंग और जो भी उससे सिमिलर वर्ड होते हैं यानी कि जिसका सेम मीनिंग होता है वो कवर करते हैं। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। I hope आपको बेनिफिट जरूर होगा और लास्ट में बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। तो वर्ड क्या है? इनकम्बेंट है। अगर आपको ऑलरेडी पता है, जैसे मान लीजिए जैसे वर्ड है आपके सामने तो उससे रिलेटेड आपको कोई भी पता है उसके, उसका मीनिंग, उसका सिनोनिम्स और उसको कैसे याद रखना है, तो वीडियो पॉज करके कमेंट सेक्शन में लिखना शुरू कर दीजिएगा, ठीक है। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो वर्ड क्या है? इनकम्बेंट है, जो एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है the holder of an office और पोस्ट, यानी कि कोई ऐसा पर्सन जिसके पास एक पोस्ट हो और वो ऑफिस में काम करता हो और उसके पास एक पोस्ट हो, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे? इनकम्बेंट बोलेंगे। जिसका हिंदी मीनिंग होता है पदधारी, मतलब कोई भी पर्सन जिसके पास एक पद हो और वो मान लीजिए ऑफिस, जैसे आप भी तैयारी कर रहे हैं किसी न किसी चीज़ का, जैसे मान लीजिए एसएससी का कर रहे हैं, एनडीए का कर रहे हैं, सीडीएस का कर रहे हैं, तो आपको ज़रूर जब आप एग्ज़ाम क्लियर कर लेंगे, सारे चीज़ जब पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो आपको एक पद मिल जाएगा, एक पोस्ट मिल जाएगा कि आप इस पोस्ट पे पोस्टिंग हो जाएंगे। जैसे एनडीए के थ्रू लोग लेफ्टिनेंट बनते हैं, ssc cgl के थ्रू बहुत सारे अलग अलग डिपार्टमेंट में कोई इनकम टैक्स ऑफिसर बनता है तो कोई कुछ बनता है। तो इनकम्बेंट मतलब क्या होगा कि वो किसी को उस जो मतलब पद धारण किए हुआ है उसको पदधारी बोलते हैं, यानी कि ऑफिस में किसी। सिनोनिम्स की बात करें तो ऑफिस होल्डर बोल सकते हैं, ऑक्यूपेंट बोल सकते हैं, करेंट बोल सकते हैं, फिर सर्विंग बोल सकते हैं। तो I hope आपको इनकम्बेंट वर्ड समझ में आ गया होगा। इसको याद रखना होगा तो आप बोल सकते हैं कि जितने भी इनकम्बेंट है वो क्यूब में बैठे हैं। कैसे बैठे हैं? मान लीजिए कि सारे इस, इस तरह क्यूब में बैठे हुए हैं, यानी कि लाइन में जो बैठे लग बैठे रहते हैं इस तरह के, उसको क्या बोलते हैं? इनकम्बेंट बोलते हैं, ठीक है। तो ये मतलब उसको क्यूब बोलते हैं और क्यूब में क्या है? इनकम्बेंट बैठे हैं। तो इस तरह आप याद रख सकते हैं कि जो भी पदधारी है वो क्या है? इनकम क्यूब में बैठे हैं। तो इस तरह आप वर्ड को याद रख सकते हैं with the help of trick. Trick कैसा लगा जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो नेक्स्ट वर्ड है कॉलसेक। कॉलसेक क्या है? एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है come together to form one mass और होल, यानी कि सारे लोग इकट्ठा होकर किसी मतलब एक बहुत ज़्यादा भीड़ इकट्ठा कर देना, ठीक है, उसको कॉलसेक बोलते हैं, जिसका मीनिंग होता है एकत्रित होना। जैसे मान लीजिए कोई सभा होता है, कोई मीटिंग होता है, तो धीरे धीरे लोग क्या होते हैं? एकत्रित हो जाते हैं और बहुत सा, सारा लोग वहाँ इकट्ठा हो जाते हैं, तो उसको कॉलसेक बोलेंगे। सिनोनिम्स की बात करें तो एमलगमेट हो हो जाएगा, कंसोलिडेट हो जाएगा, कॉमिंगल हो जाएगा, ठीक है, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कॉलसेक मतलब क्या होता है? एकत्रित होना। तो ये जो पटरी भी दिखाया गया है, दोनों जाके क्या हो जाए? एक हो जा रहे हैं। यहाँ से दो पटरी आई हुई है और आगे जाके क्या हो जा रही है? एक हो जा रही है। तो इसको बोल सकें कि बोल सकते हैं कि ये क्या हो गया? एकत्रित हो गया, दो जाके मिलके एक बन जा रहा है।
तो आई होप आपको कॉलसेक वर्ड समझ में आ गया होगा। तो पिक्चर भी साथ में देखते चलिएगा जो यहाँ पे इंसर्ट किया जाता है, ताकि आपको वर्ड ढंग से समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट वर्ड है डिस्कोर्स। डिस्कोर्स की बात करें तो एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है वर्बल इंटरचेंज ऑफ आइडिया, यानी कि जो भी आइडिया है, मान लीजिए कि अलग अलग लोगों के बीच में अलग, अगर बहुत सारे लोग हैं तो सबके मन में कुछ अलग अलग तरह का आइडिया होता है, तो जो उनको वर्बली इंटरचेंज करते हैं उसको डिस्कोर्स बोलते हैं, यानी कि प्रवचन। क्या होता है प्रवचन? जैसे मान लीजिए कि आप बैठ जाएंगे बड़े लोगों के बीच में तो सब अपना अपना मतलब बताते हैं, प्रवचन देते हैं, तो वो क्या हो गया, डिस्कोर्स उसको बोलेंगे। सिनोनिम्स की बात करेंगे तो कोलोक्यू बोल सकते हैं, कन्वर्स बोल जाएंगे, बोल देंगे, या फिर सरमन बोल देंगे, ठीक है। सरमन मतलब क्या होता है, उपदेश होता है। आप पढ़े होंगे बोधा के बारे में, अगर जब पढ़े होंगे गौतम बुद्ध के बारे में, तो उन्होंने पहला सरमन कहाँ दिया था, ये सब आपसे क्वेश्चन भी जीके के तरफ पूछा गया होगा, तो ज़रूर आपको पता होगा। तो डिस्कोर्स मतलब क्या होता है, सरमन, सरमन मतलब उपदेश या फिर प्रवचन। तो चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड क्या है, डिसमे। देखिए इसको याद रखने के लिए आप ऐसे याद रख सकते हैं कि कोर्स करने के बाद सारे डिस्कोर्स करने लगते हैं। मान लीजिए आपका कोई एक कोर्स कर लिए तो आप उसके बारे में किसी को प्रवचन सुनाते रहेंगे, ठीक है। जो छोटा है उसको हमेशा आप उसको मतलब क्या बोलेंगे, सजेस्ट करेंगे कि तुम ये सारा ये वाला कोर्स कर लो, तो उस कोर्स के बारे में डिस्कोर्स करेंगे। तो नेक्स्ट वर्ड हम क्या बोल रहे थे, डिसमे। डिसमे क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है cause someone to feel concern and distress, यानी किसी को ऐसा फील करा देना कि वो डिस्ट्रेस फील करे, तो उसको डिसमे बोलेंगे, यानी कि निराश कर देना किसी को। किसी को क्या कर देना, निराश कर देना। कोई आपसे उम्मीद कर रहा है कि हाँ मतलब मुझे इनसे ये चीज़ मिल जाएगा, और आपने उसको वो चीज़ ना देके क्या कर, क्या कर दिया, तो डिसमे कर दिया, यानी कि निराश कर दिया। तो सिनोनिम्स की बात करें तो एघास्ट, एपेलेड, डॉन्टेड या फिर डिस्पिरिट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो आई होप आपको डिसमे वर्ड समझ में आ गया होगा। तो डिसमे एक वर्ब है जिसका मीनिंग क्या होता है, निराश होता है। सिनोनिम्स एघास्ट, एपेलेंट, डाउनटेड या फिर डिस्पिरिट हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं पिक्चर में ये जो लड़की है ये क्या है, काफ़ी ज़्यादा निराश होकर बैठी हुई है अपना सर नीचे करके, तो ये कैसी फील कर रही है, डिसमे फील कर रही है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है फार्सिकल। फार्सिकल की बात करें तो एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है very silly, unlikely to unreasonable, unlikely और unreasonable, often in a way that is humorous. मतलब फार्सिकल मतलब होता है कोई पर्सन जो बहुत ज़्यादा सिली हो, मूर्ख, मूर्खता जैसे व्यवहार कर रहा, अनलाइकली और अनरीजनेबल, जो अनरीजनेबल हो, तो इसका हिंदी मीनिंग हंसी का हो सकता है। सिनोनिम्स की बात करें तो ल्यूडिक्रस हो जाएगा, रेडिकुलस हो सकता है, कॉमेडिक हो जाएगा या फिर कॉमिकल हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो चिंपांजी है कैसा लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा कॉमिकल लग रहा है, इसको देख के आपको भी हंसी आ जाएगी। तो फार्सिकल मतलब क्या होगा कि हंसी का, यानी कि कोई चीज़ जो सली हो, सिली हो, ठीक है, मूर्खता वाला व्यवहार करता है तो देख के हमें हंसी आता है कि नहीं, तो फार्सिकल मतलब हंसी का हो गया। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, डेफ्ट। डेफ्ट एक एडजेक्टिव है। डेफ्ट क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है डेमोन्स्ट्रेटिंग स्किल एंड क्लेवरनेस।
डेफ्ट मतलब क्या हो गया, डेमोनेस्ट्रेटिव स्किल एंड क्लेवरनेस, यानी कि कुशल या निपुण, मतलब किसी चीज़ में आप काफ़ी ज़्यादा आपको पास मतलब कोई एक काम करने का तरीका पता है, आप उसमें महारत हासिल किए हुए हैं तो कुशल बोल सकते हैं, या फिर निपुण है यानी काफ़ी अच्छा से जानते हैं किसी चीज़ को करना, उसके किस ढंग से कर सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो अडेप्ट हो सकता है, एड्रॉइड हो जाएगा, डेक्स्ट्रस हो जाएगा या फिर प्रोफिशिएंट हो जाएगा। जैसे यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया, ये जो म्यूजिशियन है एक, इसको मतलब ये काफ़ी ज़्यादा स्किलफुल है, इसके पास स्किल है कि एक साथ ये दो तीन चीज़ एक साथ ही बजा ले रहा है। तो जो भी इंस्ट्रूमेंट है, जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, वो क्या कर रहा है देख सकते हैं, आगे कुछ और लिया है, पीछे ड्रम लगा है, सब कुछ मतलब एक साथ ही बजा रहा है। तो ये क्या है, काफ़ी ज़्यादा डेप्थ है, यानी कि कुशल है, निपुण है। तो I hope आपको सेशन अच्छा लग रहा होगा। तो सेशन कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा कमेंट सेशन में, और लाइक नहीं किए हैं वीडियो तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। तो चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड क्या है, सुल्ली। सुल्ली एक वर्ब है। सुल्ली क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू मेक समथिंग डर्टी, यानी किसी चीज़ को डर्टी यानी गंदा बना देना, और डैमेज द प्योरिटी ऑफ और इंटीग्रिटी ऑफ, या किसी चीज़ में जो जो प्योर है, शुद्धता है, ख़त्म कर देना किसी चीज़ को, उसको सुल्ली बोलेंगे। तो मैला कर देना, मैला करना इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। मान लीजिए एक साफ कपड़ा आपको दे दिया जाए और आप उसको गिरा के ज़मीन पे उसमें मिट्टी वगैरह लगा के क्या कर दे रहे हैं, सुल्ली कर दे रहे हैं, यानी कि मैला कर दे रहे हैं। तो सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स बेसमिर्च हो जाएगा, तार्निश हो जाएगा, डिफाइल हो जाएगा या फिर टेंट हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे अलग अलग डिफरेंट कलर का यूज करके इस चीज़ को, जो ये पोर्ट्रेट है उसको क्या कर दिया गया, गंदा कर दिया गया। यानी कि ये जो कैनवास है, कैनवास को पूरा क्या कर दिया गया, गंदा कर दिया गया। मान लीजिए आपको पेंटिंग नहीं आता है और आपको बोल दिया जाए कैनवास ऐसे बड़ा सा दे दिया जाए व्हाइट वाला, और बोला जाए कि पेंटिंग करो, तो आप कुछ इस तरह ही रंग पोत कर देंगे तो क्या हो जाएगा, वो सरली हो जाएगा, यानी कि मैला हो जाएगा। तो I hope आपको सरली वर्ड समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वर्ड है फ्रैक्सियस। फ्रैक्सियस एक एडजेक्टिव है। फ्रैक्सियस यहाँ पे क्या है, एक एडजेक्टिव है, क्योंकि लास्ट में ओ यू एस आया है। तो किसी भी वर्ड क्लास में ओ यू एस आपको दिखे तो उसको आप एडजेक्टिव कंसीडर कर लीजिएगा, क्योंकि ये एक एडजेक्टिव सफिक्स होता है। तो इसलिए फ्रैक्सियस वर्ड एडजेक्टिव हो गया। इसका मीनिंग होता है typically of children irritable and quarrel. So मतलब ऐसा बच्चा जो काफ़ी ज़्यादा इरिटेबल हो, जो लोगों को इरिटेट कर देता हो और फिर क्वारल्स हो, झगड़ालू हो, किसी से भी झगड़ा करने लगे, तो उसको क्या बोलेंगे, फ्रैक्सियस बोलेंगे, यानी कि झगड़ालू इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो कैंटेकेरस हो जाएगा, बेलिकोज हो जाएगा, पेटुलेंट हो जाएगा या फिर रिलक्सिटेंट हो जाएगा। तो ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं दो बच्चे यहाँ पे क्या इस नेचर के, तो फ्रैक्सियस नेचर के, काफ़ी ज़्यादा झगड़ालू है, आपस में ही झगड़ रहे हैं। तो फ्रैक्सियस मतलब क्या हो गया, झगड़ालू हो गया, जो एक एडजेक्टिव है जिसका सिनोनिम्स होता है कॉन्टिकेरस, बेलिकोज, पेटुलेंट या फिर रिकेल्ट्रेंट। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड क्या है, इरवोकेबल। इरवोकेबल की बात करें तो एक एडजेक्टिव है जिसके, क्योंकि इसके लास्ट में बी एल ई आ गया है, तो बी एल ई अगर किसी वर्ड के लास्ट में आए तो वो एडजेक्टिव हो जाता है। तो ये चीज़ आपको नोट नोट कर लेना, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सी डी एस वगैरह क्वेश्चन के कुछ मतलब जब सी डी एस के इंग्लिश सेक्शन में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, कुछ वर्ड देके, तो वो सब आपको आना चाहिए कैसे पार्ट्स ऑफ स्पीच आइडेंटिफाई करना है।
तो जो भी आपको हम पता चल जाता है कि कैसे इसको पहचानना है, हम ज़रूर बताते हैं। तो इरिवोकेबल क्या हो गया, एक एडजेक्टिव हो गया जिसका मीनिंग होता है not able to be change, reverse और रिकवर। कोई ऐसा चीज़ जिससे हम लोग चेंज नहीं कर सकते। मान लीजिए दही से दूध, सॉरी दूध से दही बना दिए तो क्या फिर दही से हम दूध बना पाएंगे? नहीं बना सकते। तो कोई चीज़ जिसे रिवर्स में हम नहीं कर सकते तो उसको इरिवोकेबल बोलेंगे, जिसे हम चेंज नहीं कर सकते। तो अपरिवर्तनीय इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो इम्यूटेबल हो जाएगा, फाइनल हो जाएगा, परमानेंट हो जाएगा या फिर कंक्लूसिव हो जाएगा। तो इरिवोकेबल मतलब क्या हो गया कि जिसे हम चेंज नहीं कर सकते। एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता दिए कि कोई मतलब मान लीजिए कि अगर दूध से दही तो बना सकते हैं, लेकिन दही से क्या दूध बन पाएगा? नहीं बन पाएगा। वो क्योंकि जो भी केमिकल चेंजिंग होता है, साइंस में आप फोर फाइव में ही पढ़ेंगे फिजिकल चेंज, केमिकल चेंज, तो जो भी रासायनिक परिवर्तन होता है, केमिकल चेंज, उसको क्या, वो क्या होता है, अपरिवर्तनीय होता है, जिसे हम लोग बदल नहीं सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड क्या है, मूट। मूट एक वर्ब है। मूट क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है रेज ए क्वेश्चन और टॉपिक फॉर डिस्कशन, यानी कि को, कोई क्वेश्चन या टॉपिक रेज करना किसी डिस्कशन के लिए। जैसे सर आते हैं तो बोलते हैं नहीं, जैसे क्लास में अगर वो बोल दिए कि आज थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं तो कोई दो टॉपिक दे देंगे, बोलेंगे इस पर प्रिपरेशन कर लो, आज इसी पे डिस्कशन होगा। तो जो टॉपिक दिया जाता है उसको मूट बोला जाता है, यानी कि कल्पित विषय पर तर्क वितर्क करना, कोई भी, यानी कि जो इमेजिनरी टॉपिक हो गया जिस पे क्या करना है, बातचीत करना है, डिस्कशन करना है। तो मूट मतलब कल्पित विषय पर तर्क वितर्क करना। सिनोनिम्स की बात करें तो इंट्रोड्यूस, प्रपोज, सजेस्ट या फिर प्रोपाउंड, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं क्लास में यहाँ पे ग्रुप डिस्कशन चल रहा है। तो I hope आपको मूट वर्ड समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। ये वाला होमवर्क सेक्शन है, तो होमवर्क में आपको जो क्या करना है कि जो भी वर्ड आप सीख रहे हैं उस वर्ड से सेंटेंस बना के कमेंट सेशन में कमेंट करना है। तो जो भी सिंसियर स्टूडेंट है वो कमेंट जरूर करता है। तो अगर आप नहीं करते हैं तो आज से स्टार्ट कर दीजिए। दो चार जितना भी सेंटेंस बन रहा है बनाइए, ज़रूरी नहीं है कि जितना सीख रहे हैं उतना बनाइए। अगर नहीं बन रहा है खुद से तो थोड़ा बहुत आप नेट का हेल्प लेके बना सकते हैं, लेकिन बना के ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। I hope आपको सेशन अच्छा लगा होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। Thanks for watching. जय हिंद।